शांतिपूर्ण पिछले दो महीनों से चल रहा था, अचानक उसको ऐसा मोड़ दे दिया गया। उन किसानों को देशद्रोही साबित करने की कोशिश की जा रही है। कुछ ही ट्रैक्टर क्यों लाल किला तक पहुँचे? क्या हमारा इंटेलिजेंस कमज़ोर पड़ गया था? क्या होम मिनिस्ट्री की ज़िम्मेदारी नहीं बनती थी? एक संगठन के लोग थे जो इस तरह आंदोलन के बीच में घुस गए, इस आंदोलन को खराब करने की साजिश रची गई, जो बॉर्डरों पे बेचारे किसानों के लिए बिजली पानी की व्यवस्था बंद कर दी गई है, उनके ऊपर गुंडागर्दी की जा रही है, उन्हें वहाँ से भगाया जा रहा है। हम उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम केशव कुमार झा है और आप Live Cities देख रहे हैं। कल 30 जनवरी को नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने महागठबंधन के नेतृत्व में बिहार में किसानों के समर्थन में एक मानव श्रृंखला निकालने जा रहे हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Congress नेत्री Subhashini Yadav जी हैं। इनसे जानेंगे कि जिस तरह से Congress और आरजेडी और वाम दल कल बिहार में मानव श्रृंखला निकालने जा रहे हैं किसानों के समर्थन में, लेकिन 26 जनवरी को जिस तरह से किसानों ने दिल्ली में उत्पात मचाया था वो सही था कि नहीं? मैम, कल आप लोग किसानों के समर्थन में मानव श्रृंखला बनाने जा रहे हैं, लेकिन 26 जनवरी को तो दृश्य आपने देखा होगा।
देखिए, महागठबंधन ने कल किसानों के पक्ष में, किसानों के सम्मान के लिए, किसानों के प्रति एकता दिखाने के लिए मानव श्रृंखला बनाने का आयोजन किया है। पूरे बिहार में महागठबंधन पूरे ज़ोर से ज़मीन पर उतर रहा है, किसानों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेगा। पहले भी ये मुहिम छेड़ी गई थी। मैं बार बार ये बात कहती रही हूँ कि ये जो काले कानून बनाए गए हैं किसानों के खिलाफ, इसको सरकार को वापस ही लेना पड़ेगा। और रही बात 26 जनवरी पर जो साजिश रची गई है, जो षड्यंत्र रचा गया है किसानों के खिलाफ, एक ऐसे आंदोलन को जो शांतिपूर्ण पिछले दो महीनों से चल रहा था, अचानक उसको ऐसा मोड़ दे दिया गया, उन किसानों को देशद्रोही साबित करने की कोशिश की जा रही है, ये हम सरकार की नीति को सफल नहीं होने देंगे, इस नीति को।
मतलब 26 तारीख की घटना सरकार किसानों को बदनाम करने के लिए रची थी।
बिल्कुल, ये एक अन्नदाता हैं हमारे। इन लोगों ने शांतिपूर्ण जब दो महीने तक ये आंदोलन चलाया है, कैसे अचानक लाल किला पे जाके इन्होंने झंडा फहराने का काम कर दिया। ये कुछ तत्व थे जो इन लोगों के बीच में, कुछ ही ट्रैक्टर क्यों लाल किला तक पहुँचे? क्या हमारा इंटेलिजेंस कमज़ोर पड़ गया था? क्या होम मिनिस्ट्री की ज़िम्मेदारी नहीं बनती थी? ये कुछ तत्व थे, कुछ पार्टी के लोग थे, एक संगठन के लोग थे जो इस तरह आंदोलन के बीच में घुस गए, इस आंदोलन को खराब करने की साजिश रची गई। और ये आज से नहीं, ये सितंबर से धोखाधड़ी चल रही है, जब ये बिल रातों रात पास करवाया गया, 26 जनवरी की योजना बनाई गई।
कि किस तरह ट्रैक्टर का जो मार्च था, उनका आक्रोश था, उसको एक गलत तरीके से गोदी मीडिया द्वारा दिखाकर पेश किया जाए। और तीसरा षड्यंत्र उनतीस जनवरी को खेला गया है, जो बॉर्डरों पे बेचारे किसानों के लिए बिजली पानी की व्यवस्था बंद कर दी गई है, उनके ऊपर गुंडागर्दी की जा रही है, उन्हें वहाँ से भगाया जा रहा है।
राकेश टिकैत कह रहे हैं कि हम आत्महत्या कर लेंगे लेकिन आंदोलन को खत्म नहीं करेंगे। आप आंदोलन को समर्थन दे रही है अभी भी?
मैं इस आंदोलन का शुरू से समर्थन दे रही हूँ। मेरी खुद राकेश जी से बात हुई है, हम उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं इस लाइव सिटी के माध्यम से ये कहना चाहूँगी भाई राकेश टिकैत जी को कि उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पूरा देश उनके पीछे खड़ा है, उनके साथ खड़ा है, वो आगे बढ़े, हम उनके साथ चलेंगे।
कल के मानव श्रृंखला को लेकर बिहार में जो आपके विरोधी पार्टी है उनका कहना है कि दिल्ली को जिस तरह से जलाया गया ठीक उसी तरह से महागठबंधन के लोग बिहार को भी जलाना चाहते हैं किसानों को मुद्दा को लेकर।
देखिए, मैं बार बार ये बात कह चुकी हूँ कि किसानों का गला तो पहले ही घोट दिया गया था बिहार का, जो मजदूर बनने पर विवश हो गए थे वहाँ के किसान, जो आज पंजाब, हरियाणा और अन्य प्रदेशों में जाकर मजदूरी कर रहे हैं और किसानों के लिए काम कर रहे हैं। अगर यही बात है, आज भी हम अपने अन्नदाताओं के लिए, हमारे किसान भाइयों के लिए बिहार में खड़े नहीं होंगे तो कब खड़े होंगे? आज पूरा देश किसानों के साथ खड़ा है और इस तरह से सिर्फ किसानों को अपमान किया जा रहा है, किसानों का अपमान किया जा रहा है। ये किसान है, ये कोई देशद्रोही, आतंकवादी, खालिस्तानी, ये कोई नहीं है। ये सिर्फ अपनी मांगों के लिए इतने दिन से एक आंदोलन कर रहे हैं, शांति से कर रहे थे, इनको एक दंगे का मोड़ दिया गया है और इनसे ऐसा काम करवाया जा रहा है। कुछ तत्व इनके अंदर घुस गए हैं। किसान आज भी अपनी हक की लड़ाई लड़ रहा है और लड़कर देखना विजय किसान की ही होगी।
साफ तौर से सुभाषिनी यादव का कहना है कि राकेश टिकैत जी के साथ सुभाषिनी यादव कंधे से कंधे मिलाकर खड़ी है, इस आंदोलन को पूरी तरह से समर्थन दे रही है। दिल्ली से केशव झा की रिपोर्ट, Live Cities मीडिया के लिए।